नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैंने ये लिए हैं गुलदाउदी के पौधे। दो पौधों पे तो हल्के हल्के से फूल खिले हुए हैं, तीन पे, एक पे तो ऑरेंज है, ये येलो सा कलर है, और दो पे है वाइट। और इस पे जो ये पौधा रखा है इस पे पिंक कलर की बीड्स बनी हुई हैं छोटी छोटी, खिले नहीं हैं अभी, खिलेंगे तो बड़े सुंदर लगेंगे, बड़े बड़े। गुलदाउदी की वैरायटी है ये सारी। तो उस भैया के पास चार पौधे थे तो मैंने चारों ही ले लिए। और इन्हें लगाने के लिए लेके आई हूँ मैं ये टप, छोटे छोटे जो टप आते हैं, क्योंकि ये थोड़े से ना जड़ तो इनकी कम फैलती है, गहराई वाली जड़ नहीं होती इनकी। और गमले इस समय मेरे पास थे नहीं, लेकिन पौधे मुझे सुंदर लगे तो मैं ये सारा सामान एक जगह करके रख रही हूँ। ये मैं खाद वगैरह भी ले आई हूँ जो इनमें लगाऊंगी। और ये एक टप में मैं ना चाकू गर्म करके नीचे से ही इसमें होल बना के लेके आई हूँ चार, क्योंकि अगर पानी निकलेगा नहीं नीचे से तो पौधे ख़राब हो जाते हैं, तो इसलिए होल करके लेके आई हूँ। और ये भी सारा सामान यहाँ अरेंज करके तब मैं लगाऊंगी इनको। अब ये मैं लाई हूँ वर्मी कंपोस्ट थोड़ी सी, और ये मट्टी में इसमें से लूँगी। मैंने ये आम का पेड़ लगाया था एक, और ये चल नहीं पाया, तो इसी आम के पेड़ को अब मैं निकाल के इसकी मट्टी इनमें यूज कर लूँगी। और पहले पौधे लगाने के लिए भी सारा सामान अरेंज करना पड़ता है। और ये आप देख रहे हैं जो कुछ कटिंग लाई हूँ मैं गुड़हल की, लाए हुए तो इनको कई दिन हो गए थे, लेकिन ये सूख सी गई हैं। अब देखती हूँ लगा के इसकी चलेंगी या नहीं। और <laughs> मेरी नेबर खड़ी थी यहाँ पे, मैं उनसे भी साथ साथ बातें कर रही हूँ, उन्हें बता रही थी कि ये कटिंग जहाँ से मैं लाई हूँ बड़ी सुंदर फूल खिले हुए थे इस पर, तो वो लेके तो मैं आ गई हूँ, देखूँ चलेगी या नहीं। अरे ये आम का पेड़ मेरा सूख गया है। कहते हैं कि आम का पेड़ थोड़ा कम ही चलता है, लेकिन मैंने कोशिश की थी। अब की बार ना नर्सरी से तैयार पेड़ लाऊंगी तब लगाऊंगी, ये तो मैंने कहीं से निकाल के तब लगाया तो ये नहीं चल पाया। और देखो मट्टी कितनी भुरभुरी है ना, तो मैं गमलों में हमेशा बहुत अच्छी मट्टी डालती हूँ जिससे पानी ड्रेन होता रहे, पानी रुके ना। पौधों में अगर पानी रुक जाता है ना तो भी पौधे कम चलते हैं। आप देख रहे हैं कि कितने आराम से मट्टी निकल रही है। तो ऐसी ही मट्टी होनी चाहिए, मतलब एक भाग मट्टी का और एक भाग कंपोस्ट का और एक भाग बालू रेत का, इस तरह होगा तो मट्टी भुरभुरी बनी रहती है। और आप जानते ही हैं बातें कितनी ज़्यादा होती हैं, वो बराबर वाली खड़ी हैं तो उनसे बातें भी चल रही हैं साथ साथ और काम भी चल रहा है। तो अभी मैं पहले इसमें लगाने के लिए एक टुकड़ा लाऊंगी, क्योंकि मैंने इसमें होल बनाए हैं तो नीचे एक टुकड़ा रखना पड़ेगा, नहीं तो मट्टी निकल जाएगी उससे। तो अभी मैं एक छोटा सा गमला टूट गया था मेरा, तो उसका एक टुकड़ा लेके आई हूँ, इसको तोड़ के तब इसमें मैं चारों तरफ इसको लगा लूँगी, उसके पार उसके ऊपर लगाऊंगी फिर ये।
पहले तो मैं इसे कंपोस्ट को ही मिक्स करूँगी इसमें। और फूलों के लिए जैसे मालियों के आपने मतलब मालियों के पास देखा होगा बड़े बड़े फूल खिले रहते हैं हमेशा नर्सरी में, तो वो हमेशा इनको खाद देते रहते हैं, इसलिए उनके यहाँ खिले रहते हैं। अगर हम भी अगर प्रॉपर खाद देंगे तो हमारे यहाँ भी इतने ही ज़्यादा फूल खिलेंगे। और अगर हम एक बार लगा देंगे मट्टी में, फिर उसमें कुछ भी खाद वगैरह नहीं लगाएंगे, तो जो एक बार फूल खिले हुए हैं वही खिलेंगे, उसके बाद नहीं खिलेंगे। और मेरे पास जो सूखी पत्तियाँ वगैरह होती है वो सब मैं ऐसे ही नीचे इसमें गमले में नीचे डाल देती हूँ, तो वो सब कंपोस्ट हो जाती हैं। मैं बहुत ही कम वेस्ट करती हूँ, मतलब जो भी मेरे किचन का किचन का वेस्ट निकलता है या गार्डन का वेस्ट निकलता है, सबका मैं कंपोस्ट बना लूँ। मेरी छत पे यहाँ पे भी दो कट्टे रखे हैं जिनमें अभी भी कंपोस्ट तैयार हो रहा है। जब एक भर जाता है तो मैं दूसरे में जोड़ना स्टार्ट कर देती हूँ। और अभी आप देख रहे हैं इन पे कितनी छोटी छोटी सी बर्ड्स निकली हुई हैं। ये पिंक कलर वाला है, तो देखो जड़ नहीं है इनकी, देख रहे हैं आप, जड़ बहुत मतलब ऊपर ऊपर फैलती है पौधों की जड़। जैसे गुड़हल की भी, गुड़हल की तो लंबी जड़ होती है, गेंदे की और गुलदाउदी की इनकी जड़ बहुत छोटी छोटी होती हैं, तो इसीलिए मैं इनको टब में लगा रही हूँ। और फिर ये एक जगह रखा हुआ भरा सा भी लगेगा, जब अच्छे से चल जाएंगे तो भर सी जाएगा। दो वाइट हैं, एक पिंक है और एक ये ऑरेंज सा शेड है। प्रॉपर ना तो ऑरेंज है ना प्रॉपर येलो है। ये दोनों तो वाइट है, एक लगा दिया और एक ये है। वैसे तो gardening अपने आप में एक महंगा शौक है, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा थोड़ा सा ना बजट में कोशिश करती हूँ कि एडजस्ट करूँ, क्योंकि कहते हैं ना शौक बड़ी चीज़ है। अब मुझे पौधों का है ही कुछ ज़्यादा शौक। वैसे तो लोगों ने इतने अच्छे अच्छे गार्डन बना रखे हैं अपनी छत पे, बहुत सुंदर सुंदर। उन्हें देखती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी जो मेरे पास है मैं उसमें बहुत खुश हूँ। मेहनत करो धीरे धीरे, इतना भी नहीं था इतना हो गया है। जब मैंने ये सारे पौधे लगाए थे तो मुझे ऐसा लगता था कि कब गार्डन भरेगा, कब पौधे बड़े होंगे, और अब कितने बड़े बड़े हो गए हैं सारे पौधे, एकदम भर के आ गया गार्डन। तो गुलदाउदी तो मेरी लग गई है, जो ये कटिंग है अब इनकी मैं एक्स्ट्रा पत्ते हटा दूंगी, और जो इसकी एक्स्ट्रा पतली पतली ब्रांच है उन्हें भी मैं काट दूंगी, और नीचे से भी मैं इसको शार्प करके तब लगाऊंगी। अब देखते हैं ये होती हैं या नहीं होती हैं, क्योंकि इनको टूटे हुए ना चार दिन हो गए हैं। अब हो गई तो बड़ी अच्छी बात है, और नहीं हुई तो क्या कह सकते हैं, बैड लक। लेकिन कोशिश तो मैं ज़रूर करूँगी। और एक में से दो दो करके लगा रही हूँ कि कोई एक आध तो सक्सेस हो ही जाएगी जहाँ तक है।
और इन्हें मैं यहीं रख दूँगी। यहाँ पे ना तो बहुत ज़्यादा धूप आती है, मतलब अब सर्दी का मौसम है तो सुबह सुबह की धूप आती है, फिर इस दीवार के नीचे रखूँगी तो सूरज घूम जाता है। अभी भी आप देख रहे हैं तो सूरज घूम गया है तो छाँव आ गई है। तो अभी मैंने ये लगा दिए हैं अपने पेड़ इसमें प्रॉपर तरीके से। अभी बारी आती है खाद की, तो अभी मैं इसमें दूंगी ये जो बोतल है इसमें तो मैं घोलूंगी थोड़ा सा, क्या उसको बोलते हैं, पेस्टिसाइड कह लीजिए आप, कि इनमें मतलब अटैक ना हो, फंगस ना लगे, कीड़े का ना लगे। फंगीसाइड भी मतलब सूखा भी मिला सकते हैं आप मिट्टी में, और फंगीसाइड को आप पानी में घोल के भी पौधों की जड़ में, पत्तियों पे, फूलों पे छिड़क सकते हैं। तो उससे क्या होता है, जो जाला सा लग जाता है ना वो नहीं लगेगा। तो ये बोतल में तो मैं मिलाऊंगी फंगीसाइड, और इस जो बाकी पानी बचा है इसमें मैं डाल रही हूँ, ये है एन पी के नाइनटीन नाइनटीन। तो एन पी के मैंने ऑनलाइन मंगाया था एक किलो, तो वही मेरा चल रहा है। तो इसको मैं पानी में घोल के तब डालूंगी। और ये है फंगीसाइड जो अभी मैंने डाला है, इसमें ग्रीन कलर का होता है ये। और इसमें डाल के इसको मैं पौधों पे थोड़ा सा स्प्रे कर दूंगी। बाकी पौधों पे एक दो पे ना, जैसे सरसों पे वो आ जाता है अल, तो वो आ देखो पिंक कलर का हो गया ये एनपीके से पानी। तो ये मैंने इसमें दे दिया है क्योंकि पौधे इसमें लगाए हैं तो उन्हें ज़्यादा न्यूट्रिशन चाहिए, तो इसमें इन्हें सब चीज़ मिल जाएगी बिना एफर्ट के। और वर्मी कंपोस्ट भी मैंने लगाई है, तो ये बहुत अच्छे फ्लावर खिल के आएंगे। अपडेट भी मैं आपको दूंगी। और इसे मैं कहाँ रखूँगी, इसको मैं यहाँ जो ये बीच में थोड़ा सा एक थमला टाइप सा बना हुआ है ना, इस पर रखूँगी। मुझे बड़ा सुंदर लगा यहाँ रख के, यहीं के लिए मैंने ये लिया है। मेरा मन था कि यहाँ फूल खिलें। छज्जे पे मैंने चारों तरफ तो पेड़ लगा दिए हैं, तो यहाँ पे इसको रखूँगी, यहीं के लिए मैंने ये लिया है। और नेबर बोल रही थी कि चल जाए तो अच्छा है, मैं कहा चलेंगे, बिल्कुल चलेंगे। और अभी जो मैंने फंगीसाइड घोला था ना, आप अभी देख रहे हैं, ये मैंने लिए थे गेंदे के पौधे लगा रखे हैं, तो इन पे जाला सा आ गया है, कली काली काली हो रही है इनकी। देख रहे हैं आप, अभी एक भी फूल नहीं है, कली ऐसी काली सी हो गई है जैसे मर जाएंगी। तो अभी मैं इन पे फंगीसाइड छिड़क दूंगी और फिर दिखाऊंगी आपको चार पाँच दिन का बाद का व्यू कि इन पे फूल खिलते हैं नहीं खिलते हैं, कीड़ा मरेगा या नहीं मरेगा, ये भी मैं आपको दिखाऊंगी। और पौधा थोड़ा सा तिरछा हो गया है, तो इसके लिए मैं इसमें एक छोटी सी ईंट लगाऊंगी ताकि ये थोड़ा सीधा खड़ा रहे और सीधी जड़ पकड़ ले, क्योंकि ये इतनी इनकी जड़ गहरी नहीं होती ना, तो ये लुढ़क जाते हैं पानी के उससे। और ये हजारी वाला गेंदा है, जब लेते हैं ना जब तो इतने सुंदर लगते हैं यार, हमारे घर आके अगर इनकी केयर ना करें तो ये बस पैसे वेस्ट वाला काम हो जाता है। अभी मैं देखती हूँ इसको करके कि क्या रिजल्ट मिलेगा इसका, काम करता है या नहीं करता ये। अगर काम करेगा तो आपके साथ भी ज़रूर शेयर करूँगी। और ये मैं इसके ऊपर ऊपर इस तरह ये फंगीसाइड का स्प्रे कर रही हूँ ताकि इसमें जो कीड़ा लगा है वो ख़त्म हो जाए और ग्रोथ अच्छी हो। और इसमें भी मैं एनपीके वाला पानी दूंगी थोड़ा सा, जिससे इन्हें प्रॉपर खाद भी मिले। ये मैं इन पे सब पे कर देती हूँ। अब ये देख लीजिए आप, दस दिन बाद का व्यू है। देखो सारे फ्लावर कितने अच्छे खिल के तैयार हुए हैं। खाद ने काम किया है, जो मैंने खाद लगाया था इनमें अच्छे से काम किया है प्रॉपर। और कितने प्यारे से फ्लावर, पिंक फ्लावर कितने प्यारे निकल के आए हैं, देख सकते हैं आप। और थोड़े दिन में ये जब सारी बर्ड्स खिल जाएंगी तो बड़ा सुंदर सा भर जाएगा ये गमला। बहुत सुंदर फूल खिल के आए हैं। आप भी इस तरह एनपीके लगा सकते हैं फूलों में और बहुत अच्छे ढेर सारे फूल पा सकते हैं। तो इस तरह देखिए आप, ये वाइट कलर के भी कितने सुंदर खिले हैं। इसमें दो खिले हुए थे, दो और खिल गए हैं। और इस वाइट पे तो बहुत सारे खिल गए हैं और खिलने के लिए तैयार हो रहे हैं येलो कलर के। और देखो मैं आपको दिखाती हूँ गेंदा भी कितना सुंदर खिल गया है। देखो एक भी फूल नहीं था, जितनी भी बर्ड्स आ रही थी सब कीड़ा मर गया और कितने सुंदर फूल खिल के तैयार हुए हैं। जब मेहनत आप करते हैं और वो सफल हो जाती है ना, उसकी एक अलग ही खुशी होती है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे और नमस्ते।